आज आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट किस प्रकार कर सकते हैं और आपको ये भी बताएंगे कि आपको अपडेट करने से क्या-क्या फ़ायदा होता है आपके मोबाइल फ़ोन में। और मैं आपको इस वीडियो में पहले ही बता दूं कि आपके हाथ में कोई भी मोबाइल हो, वो सैमसंग का मोबाइल हो, वो वीवो का मोबाइल हो, वो ओप्पो का मोबाइल हो या वो रियलमी का मोबाइल हो या वो एम आई का मोबाइल हो, आप कोई भी मोबाइल अपने फ़ोन को अपडेट कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो अगर अपने आप लोग को भी मोबाइल फ़ोन को अपडेट करना है और आपको नहीं पता है कि आपको मोबाइल फ़ोन को अपडेट किस प्रकार करना है, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। चैनल पे नए हैं पहले या विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप सबको पता है हमारे चैनल पे अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड होते रहते हैं। आपके पास जब मोबाइल में अपडेट आएगा तो आपको ऊपर से एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, जो कि मैंने उस नोटिफिकेशन को यहाँ से मतलब साफ़ कर दिया है। और जब आपको ऊपर से नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिलेगा तो आपको चेक किस प्रकार करना है, यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आपको ऑप्शन दिखेगा। आपको अपना सिंपली आपको अपने मतलब जाना अपने अपने सेटिंग वाले ऑप्शन में, और आपको यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख आपको देखने को मिल रहा होगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। तो आप लोग अपने मोबाइल में जो भी आप लोग के पास मोबाइल फ़ोन है वो लोग अपने आप लोग मोबाइल में जाइए और यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद आपको एक, आपको एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। तो सिंपली आपको यहाँ पे देखिए, मेरा पास यहाँ पे देखिए अपडेट आया हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक अपडेट लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको सिंपली सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है और यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, न्यू वर्जन अवेलेबल। इसमें क्या होता है कि आपके मोबाइल में जब अपडेट होता है तो अपडेट होने के बाद आपको मोबाइल में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, या आपके मोबाइल में कोई भी खराबी है तो वो सब खराबी को कर दिया जाता है फिक्स। आपको नीचे में आप, आपको ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे लर्न मोड का, यहाँ पे आपको लर्न मोड में जाना है और आपको लर्न मोड में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको किस चीज़ का अपडेट लिया जा रहा है, कि आपको यह जो अपडेट मतलब दिया गया है वो कौन से चीज़ का अपडेट दिया गया। यहाँ पे मुझे सबसे पहला अपडेट मिला, यहाँ पे मुझे सिक्योरिटी का सितंबर और अक्टूबर का मुझे यहाँ पे मिला सिक्योरिटी पैच मिला 2020 का। इस तरह आपके सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आपको जाना है बैक और यहाँ पे आपको डाउनलोड का एक आपको ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको सिंपली कंटिन्यू डाउनलोड पे टैप करना है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले बटन पे टैप करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का आपका डाउनलोड लेगा और यहीं पे आपका इसी जगह पे आप लोगों को सारे ऑप्शन देखने को मिल जाए कि आप लोग को यहाँ पे कितने एमबी का डाउनलोड होने वाला है। और मैं आप लोग को एक बात बता दूं कि जब आप लोग का यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे जब यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा आपका डाउनलोड, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपडेट का। तो आपको क्या करना है, आपको अपडेट वाले पे टैप करना है और आप लोग अपडेट वाले पे टैप करेंगे तो उसके बाद आपका मोबाइल ऑटोमेटिक ऑफ होके आपका ऑन हो जाएगा, यानी आप लोग का अपडेट मोबाइल हो जाएगा। तो इस प्रकार आप लोग अपने कोई भी मोबाइल फ़ोन को बिल्कुल आसानी से आप लोग अपडेट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आप लोग को और भी कोई भी जानकारी लेना है तो आप लोग हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। और साथ ही मैं आप लोग को एक बात बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप सबको पता है कि हमारे चैनल पे क्वालिटी वीडियो अपलोड होते रहते हैं। चलिए बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं इसी अच्छे वीडियो पर। जय हिंद, वंदे मातरम।